नमस्कार दोस्तो नौलिज इस्ट्रीम आपके अपने चैनल में स्वागत है दोस्तो जो जर्णा साइंस की हमारा सीरीज चल रहा है उस सीरीज में जो आज एक प्रूंख टॉपिक के बारे में डिसकस करेंगे बारे में कुछ बारी मैटल्स होते हैं बारी धातों होते हैं जि पर बहुत ही बुरा आफक पड़ता है और अन्वार्मेंटल को तो नुक्सान बहुचाती है एक जानुवेशन पांट अफवीव से और जनल इंफोर्मेशन की पांट अफवीव से भी बहुत इंपोर्टन है टॉपिक चलिए तो आज स्टार्ट करते हैं अचका टॉपिक ह दोस्तों स्टार्ट करने से टॉपिक आप से अन्रोध है कि अगर प्रिजन्टेशन आपको अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ आपके अगर सुझाओ भी हैं तो हमें उनको बताएं कमेंड़ बॉक्स में उनको लिखें थाकि हम और ज्यादे इं कर नहां जरूर दबालें ताकि जो भी नया वीडियो आता है तो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए चलिए एक नई उमीद एक नई आसा के साथ जो है ना एक नए दिन का सुरुवात करते हैं और बात करते हैं पारेवरेंट प्रोदूशन और भारी धातू की डिजीज की तरह जो है ना एन्वार्मेंटल में जाना गया है बैसे कली एक मिनिमाता रोग है जो अग्जाम सुना और बहुत पूचला जाता है कि मिनिमाता रोग इसकी वज़े से होता है मिनिमाता रोग यसे कली पहली बार 1956 में कुमा मोटो प्रांथ है जापान का मिनिमा पारा की वज़ए से जो नहीं बीमारी फैलिती यह जो एफलोंट है उहां के जो डीजर वैर है या पानी के जो स्रोत हैं इविन दो यह काफी मातरा में जो नहीं समुदर के पानी में भी मिल गया था और महां के मचलियां यहां तक यह मचलियां भी प्रुभावित हुई थी तो यह मिनमाता रोग उसी सहर के नाम से जो है मिनमाता है बेसिकली यह मिथाइल पारा की डंपिंग की वज़े से है और मिथाइल जो पारा है वो इस रोग का कारण है तो यह हवी मेटल मरकरी है मरकरी की वज़े से यह रोग होता है और यह गंभीर विशाकता पारा विशाकत होती है जिसमें जो ना हाथ और पेरों में अकडन आ जाती है और बैंड हो जाती है उन पर कंट्रॉल जो ना नियुर्ञ लॉजिकल कंट्रॉल खत्म जाता है जैसे कि हम पिक्चर में देख चुपे हैं एक बच्चा है जो मीनिमाता रुग से परावय के उसका हाथ कैसे भैंड हुई है और नस्वं में अकडन आजाती है Smith कि हमारे रीड की है जो उसमें भी बैंड एन जाती हैं और चलने फिड़ने और डिफेंट का वर्ग करने वी परिशान होती है तह lump कि भीवी माता रोग जो की mercury हैंभी मैटल की वज़ेसे होती है यह नेक्स्ट भारी धातो है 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 इसमें कुछ जो यह विमारी है विमॉद्दर यह मं पर देख पा रहे है जो मनूसर अगर चलता-फीरता है तो उसको चलने फिलसे में परेशान होती है वो ठीक से street नहीं चल सकता है, जैसे कि हम यहां पर देख पा रहे हैं, दूसरा हाथ-पेर हमें सुननता आ जाती है, मतलब एक काम करने की जो एक दर होती है, उसमें जो हना कमी आ जाती है, हाथ-पेर जल्दी से काम नहीं कर पाते हैं, स्रवन और बोलने की छंता भी प्राव ह हो जाती है, में इसे वो दूर की वस्तों या पास की वस्तों को भी क्लियर नहीं देख पाता है, कि एक cognitive disease है, मतलब जमजात बिमारी के रूप में भी इसका पता चला है कि अगर यह बिमारी माता को हो जाती है, तो उसके बाद उसके पैदा होने वाले बच्चे को भी बिमा होती है, अगली जो भारी धात हो है, वो है कैडमियम, कैडमी की वज़े से बहुत महित्पुर्ण बिमारी होती है, जिसका नामे इटाई-एटाई-ए, तो यामा प्रांथ जो जापान में, हुआ 1912 में खो जा गया था, बड़े पैमाने पर जो कैडमियम का रिशा हुआ थ कि जो वाटर रिसोर्स है, और जो रीवर और समुद्र हैं, वहाँ पर रिलीज किया गया था, और यह कैडमियम की वज़े से बिमारी होती है, जो कि भारी धात हुए, और कैडमियम की विशाक्ता की कारण क्या आता है, यह मेल रूप से जो ना दो चीजों के भारे में जो हजाती है, यहां हम देख सकते हैं, जो यह यहां हम डेख सकते हिए, जह इसके पोजेशन है, जब वो, कोई बिमारी नहीं न ret है यह द्हीरे धीरे जो हयना इस बिबारी की प्तल बढ़ता है, और यह बैंड होता चला गयां, है इस थे से हड़ी नर्मी हो जाती है और इस तरीके से पॉस्चर बन जाते हैं दूसरी कि माइधकुन बी इस से इफैक्ट पड़ता है परभावित होता है और यह प्रवावजित होती है और किणी ऑचे नाइटरेट के पुभूजल में जब ब्हूजन किया जाता है और आधी बादी बिवासरै किया जाता है तो यह बिमारी ज़ुझली जनजात single बच्चे होते है। इफेक्ट करती है उन बच्चों में जो हीमोगलोविन की आक्सीजन ले जाने की च्छमता होती है वो इस नाइटेट की बज़े से प्रवाइब होती है और उसके जो नसे हैं वींस हैं होटरीज है वो एक कलरफुल चेंज हो जाती है रेड के बजाए वो ब्लू होने लगती ह जब आक्सीजन की मातरा कम हो जाने की है हमोगलोविन में तो उस बच्चे की मौत हो जाती है तो एक बहुत ही बड़ी बिमारी है ब्लू वेबी सिंड्रोम और बेसिकल है जो हम पानी पीने का इस्तमाल करते हैं और उसकी वज़े से होता है जिसमें नाइटेड प्रोदूस जाता है बंजर भूम में भी और होगा का समाल इस्तमाल किया जाता है तो नाइट्रेट उत्पनों के अल्टिमेट लिए हमारे जो वाटर रिसोर्स हैं वहां पर पहुंच जाते हैं जैसा कि इस फिगर में देख पा रहे हैं सोर्स ऑफ नाइट्री अट्मोस्पेर से भी न इस वाटर रिसोर्से उस पर मिक्स हो जाता है यह हमारे घरों का सीवेज और सैप्टिक वेस्ट भी है वह भी नाइट्रेट का इस जील होगे उन पर भी प्रवाइब पड़ता है इस नाइट्रेट का और अल्टिमेटली यह बीमारियों को जन देता है जैसा कि आमने इसको अलग नाम से भी जाना जाता है काले फेफड़ों की बीमारी इसको काले फेफड़ों की बीमारी इसलिए कहते हैं कि बीमारी का असर जो ना कोईला खदान में जो वरकर काम करते हैं उन पर पड़ता है उनकी जो फेफड़े हैं उनमें जो हैना कोईले की छोट-छटे पार्टिकल जमा होने लगते हैं और फेपड़ा अंत में ब्लैक होने लगता है और उसका जो है ना संकुचन और जो विस्तार है वो धिरे धिरे प्रवावित होता है और अक्सीजन केरिंग के एपसिटी भी कम होने लगती है जैसा फिगर में हम देख पा रहे हैं यह नौरमल माइन से वहाँ पर जो व्रकर काम करती हैं उन को खास का रिक्रत करता है यह नियुनौकुनाइसिस वहीं है वो यह के और इंडेस्ट्रिल जो POLLUTANT है ASBESTUS, विस कहलेह थै ASBESTUS INDESTRY में जो worker काम करते है यह भी भी फेविरों से समझदी थै और ASBESTOS कहते है, ASBESTOS वो दोग में काम करने वाले एक कारागार कामगार भी इसी गली फेविरों की समझ भी बिमार से इडिएरों में जमा होने लगते हैं और उनके जो कंपलेशन और अलोंगेशन जो हैं यह एक्टिवटी को प्रवाइद करते हैं जैसा कि हम इस फिकर में देख पा रहे हैं एक्चलि जो हमारा फेफडा होता है ऊसमें इवियो फ फीTOR होते हैं जो ऑक्षीजन को रिलीज करते हैं ऑक्षीजन को अस षो Ziard करते हैं उनमें जमा होने लगता है तो उनका चैक तो करनेव खत्म होने लगता है है जो आपकशिजीieseALL को हुआ हमारे थेपरों में है पेशेगली फेपरा इन ही सी बना हुआ होता है इसी सीडिकोस इस इससेज इंडेस्टी से असॉसेटे भी बिमारी यह भी फेपरों की बिमारी में अमारे वर्कर काम करते हैं उनको की नहीं होती है और जो सिल्का सेम सांस के थे बॉड़ी में लेते हैं और उनके फेफ़रों में सिल्का जमाँ होने लगती है सेम यहां पर भी जो अबीओल होती है उसमें वो पार्ट सिल्का का जमाँ होने लगता है और धीधरे उसकी जो है ना एक oxygen storing capacity भी काँ होने लगती है और उनका function जो है ना फेफ़ों का वो धेरे धेरे जो ना अबनॉर्मल्टी के तरफ बढ़ने लगता है तो यह सिलिकॉसिस बीमारी है बेसिकली सिल्का उद्धॉप से ऐसोसेटिट है और वहाँ पर जो काम करते हैं उनको एफेक्ट करती है सिलिकॉसिस नेक्स्ट जो एम्फिसीमा डिजिस है यह भी एक फेफ़ों का हिरोग है लंस का रोग है जो बेसिकली वही प्रोडूसर्ण और सिगरेट का दुवाँ होता है वह फेफ़ों के अंदर जाता है तो उसके जो समय देंसी उतक है उनको छती होती है जैसे हम यह देख पा रहे हैं जो छोटे शोड़े दल जैसे हमें ने बात किया यह एवियोले होती है और उनमे जो आपसीज़्ट इस एमफिसीमा की वज़े से जो इसका एंधी जो एरिया है, हेल्दी इमेज है, वो ऐसे हो जाती है, जिसकी वज़े से जो एनाकसीजन इस्टॉरिंग कैपसिटी कम होने लगती है, तो यह डेमेज एडी होगी है, जैसा फिगर में हम देख पा रहे हैं, तो यह उपना के वि यह एक लास्ट है, जो बिल्डिंग सिंड्रोम से ऐसे बैसिकली से इंग्लिस में सिक बिल्डिंग सिंड्रोम भी कहते हैं, यह अचली इसकी वज़े से जो है आदमी लेजी हो जाता है, उसका जो है किसी काम में बहुत एक्टिविटी से जो है वो वर्क नहीं कर पाता है, इसकी एनर्जी लोज होती है, बेसे कली रीजन यही है कि जो वर्कर, बेसे कली हमारे जो रेजिडेंस एरिया होता है, या हम जहां पर काम करते हैं, ओफिस वगेरा, वो पूरली वेंटिलेटिड होते हैं, उसमें वेंटिलेशन की इतनी विवस्ता नहीं होती है कि फ्रेस इंटर कर सके और जो इस्टेल एर है वो उस जगे से बाहर जा सके जिसकी वज़े से जो एना लेजिनेस और कामकरनी की दर में बाहर ही गिरावट आती है, इसे इंडोर एरो क्वाल्टी से संब्द दी थे, तो यह कुछ बहुत महत्पूंग बिमारियां हैं, जो कुछ हैव अगर आपको अच्छा लगा और नहीं भी अच्छा लगा तो डिसलाइक का बटन दबाएं और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों के बीच में जिरूर शेयर करें, इसे के साथ ही नेक्स लेक्टर में फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए धन्यवाद